रामपाल एक बावर्ची था जो बड़े बड़े घरों में खाना बनाने का काम करता था। उसके परिवार में उसकी पत्नी सरोज, उसकी जुड़वा बेटी राधा और मीरा, उससे छोटी दो लड़कियाँ निक्की और मिक्की और एक बेटा अजय था। इतने भरे पूरे परिवार का गुजारा केवल रामपाल की एक छोटी सी तनख्वाह पर हो रहा था। राधा और मीरा ने अपनी बारहवीं की परीक्षा पूरी कर ली थी। उसके बाद दोनों छोटी बहनें दसवीं और आठवीं क्लास में थीं और अजय छठी क्लास में पढ़ता था। ये देखो, रोज रोज इन स्कूल वालों के इतने चोचले होते जा रहे हैं कि बस पूछो ही मत। पिकनिक के लिए सात हज़ार रुपए मांग रहे हैं घुमाने फिराने के। माँ, तो मैं और मिक्की चले जाए ना। तुम दोनों जले पर नमक मत छिड़को। सात हज़ार में मैं पूरा महीना चलाती हूँ। तुम दोनों को दे दूँगी तो फिर घर कैसे चलेगा? इसका मतलब अब हम लोग नहीं जा रहे। सारी ज़िंदगी हो गई हमें उस स्कूल में पढ़ते हुए, बारहवीं भी पूरा कर ली, हम तो कभी नहीं गए पिकनिक पर। तुम दोनों आसमान से उतरी हो। माँ, कोई जरूरत नहीं है इनको भेजने की, और वैसे भी पढ़ाई तो इन दोनों ने करनी नहीं होती। वहीं कोने में बैठा हुआ अजय अपनी बहनों की बातें सुनने के बाद अपनी माँ से कहता है,
माँ, जब मैं पिकनिक पर जाऊंगा तब तक पैसे इकट्ठे कर लेना। मैं दीदी की तरह नहीं हूं कि पिकनिक पर ना जाऊं।
चुप हो जा, अपने इकलौते होने का फायदा मत उठाया कर। तू भी कभी पिकनिक पर नहीं जाएगा जब तेरी बहनें नहीं गईं। अपनी माँ की बात सुनकर सारी बहनें अपने भाई को चिढ़ाने लगती हैं। रामपाल भी अपने काम से वापस आ जाता है। आज वो खाने का कुछ सामान भी लेकर आया था।
आज बड़ी मेम साहब के यहाँ पर पार्टी थी। मैंने जो खाना बनाया उसमें से मैडम ने कहा घर के लिए ले जाओ, आज खाना मत बनाना, यहीं खा लो।
वाह वाह वाह, ये तो बहुत अच्छा हुआ। सचमुच में बाहर का कुछ खाने का बहुत मन था।
लगता है तुम दोनों ने सुना नहीं, ये खाना बाबा ने ही बनाया है।
हाँ हाँ, पर हमारे घर जैसे मसले तो नहीं है ना इसमें। इसमें तो काजू बादाम भी होंगे, मसाले भी होंगे, खोया भी होगा। और मुझे पता है जब बाबा इस तरह मिलाकर कोई खाना बनाते हैं तो वो सचमुच में बहुत ही लाजवाब होता है। भगवान जाने कितनी चटोरी औलाद है। आओ दोनों उठकर और मेरे साथ रसोई में आकर मदद करो। सभी लोग मजे से खाना खाने के बाद सो जाते हैं। अगले दिन सुबह रामपाल को तेज बुखार था। वो बिस्तर से उठ भी नहीं पा रहा था। रात को तो तुम्हारी तबीयत बिल्कुल ठीक थी जी, अब अचानक से इतना तेज बुखार, लगता है ज्यादा काम करके थक गए हो।
क्या करूं सरोज, आंखें ही नहीं खुल रही और बदन भी टूटा जा रहा है। ऊपर से आज शर्मा मैम के यहाँ पर मेहमान आने वाले हैं, उनके यहाँ खाना बनाना था। अब मैं क्या करूं, उन्हें मना करूंगा तो गुस्सा हो जाएंगी।
हाँ ये बात तो है, गुस्सा भी हो जाएगी और पैसे भी नहीं देगी। देखो तुम्हें देख देख कर राधा और मीरा ने काफी अच्छा खाना बनाना सीख लिया है, मैं उन्हें भेज देती हूँ।
नहीं नहीं, उन्होंने कभी बाहर जाकर खाना नहीं बनाया है, दोनों परेशान हो जाएंगी।
तभी वहां पर राधा और मीरा आ जाती हैं और अपने बाबा की बात सुनने के बाद वो दोनों शर्मा मैम के यहाँ जाने के लिए तैयार हो जाती हैं।
देखो तुम दोनों बहुत अच्छा खाना बनाती हो, लेकिन थोड़ा सा वहां पर ध्यान रखना, वो लोग मिर्च जरा कम खाते हैं, इसलिए थोड़ा तीखा कम बनाना।
ठीक है बाबा, हम लोग सब कुछ संभाल लेंगी, हम उनसे पूछकर भी खाना बना लेंगी, बस अब आप आराम करो। दोनों बहनें अपने बाबा का थैला उठाकर शर्मा मैम के घर पहुंच जाती हैं। ये क्या लास्ट टाइम पे रामपाल ऐसे कैसे तुम दोनों को भेज सकता है? देखो मेरे यहाँ आज किटी पार्टी है, खाना मजेदार बनना चाहिए और अगर खाना अच्छा नहीं बनाना तो मैं रामपाल के पैसे काट लूंगी। हाँ। आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए शर्मा मैम, हमने बाबा से ही खाना बनाना सीखा है। अब क्या कह सकती हूँ, आखिर टाइम पर मुझे इस तरह धोखे देने वाले लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं हैं। फिर भी चलो तुम दोनों जाकर खाना बनाओ और देखो कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। दोनों बहनें रसोई में जाती हैं और खाना बनाने लग जाती हैं। उधर घर पर शर्मा मैम के मेहमान भी आ जाते हैं। रसोई से आते हुए अच्छे खाने की खुशबू से सभी शर्मा मैम से कहते हैं कि पहले खाना खाते हैं, उसके बाद हम लोग अपनी किटी पार्टी शुरू करेंगे। रसोई में आकर वो राधा और मीरा से खाना लगाने के लिए कहती हैं। दोनों बहनें फटाफट सारा खाना टेबल पर सजा देती हैं और जब शर्मा मैम की सहेलियां खाना खाती हैं तो वाह वाह कर उठती हैं। सब लोग राधा और मीरा के हाथ के खाने की बहुत तारीफ करते हैं। शाम को जब दोनों बहनें घर वापस जा रही होती हैं तब शर्मा मैम उन्हें अपनी खुशी से दो सौ रुपए देती हैं घर आने पर। अरे ये तो बहुत खुशी की बात है कि तुम दोनों ने इतना बढ़िया खाना बनाया कि इनाम के तौर पर तुम्हें दो सौ रुपए मिले।
दीदी, आप लोगों ने इतने लोगों के लिए खाना बनाया, क्या सारा खाना खत्म हो गया था?
नहीं, खाना तो काफी बच गया था, लेकिन मैम ने हमसे कुछ भी नहीं पूछा। पर तू फिक्र मत कर, दो सौ मिले हैं ना, मैं इसका सामान लेकर आऊंगी और फिर अपने भाई के लिए बढ़िया सा खाना बनाऊंगी। उधर रामपाल का बुखार और तेज हो चुका था। सरोज उसे डॉक्टर के पास लेकर जाती है। जाते समय जिस रिक्शा में सरोज और रामपाल बैठे हुए थे वो पलट जाता है और रामपाल की कमर में भयानक चोट आ जाती है, जिस कारण वो उठ भी नहीं पाता। डॉक्टर उसे कंप्लीट बेड रेस्ट पर भेज देते हैं। हे भगवान, कैसी विपदा पड़ी है। अभी इतना तेज बुखार था, अब कमर में चोट लग गई है। डॉक्टर कह रहे हैं कि कई महीनों तक बेड रेस्ट करेंगे, तब कहीं जाकर ठीक होंगे। <laughs> अरे चुप हो जाओ माँ, देख लेना बाबा जल्दी ठीक हो जाएंगे। सारे बच्चे अपने बाबा की हालत देखकर उदास हो जाते हैं। उधर सुबह जब रामपाल को अच्छे से होश आता है तो वो परेशान हो जाता है कि अब घर कैसे चलेगा।
आप अपनी तबीयत पर ध्यान दीजिए, हम लोग कुछ न कुछ कर लेंगे। और वैसे भी राधा और मीरा भी बहुत अच्छा खाना बनाती हैं, वो आपकी जगह चले जाएंगे। हाँ बाबा, आप बिल्कुल भी टेंशन मत लो, हम दोनों काम को संभाल लेंगे। दोनों बहनें रामपाल की जगह उन जगहों पर जाकर खाना बनाने लगी जहां उनके बाबा बनाते थे। लेकिन एक दिन घर में, हे भगवान, कितनी कीमती डिनर सेट तोड़ दिया तुम लोगों ने। इतनी तो तुम्हारी कमाई भी नहीं है जितने का डिनर सेट तुम लोगों ने तोड़ा है। तुम लोगों को अपने घर में बुलाना ही नहीं चाहिए था। अ, हमने जानबूझकर नहीं तोड़ा, बस हाथ से फिसल गया। तुम्हें तो हमारा नुकसान दिखेगा ही नहीं। तुम लोग सारी जिंदगी ऐसे ही काम करते रहोगे। कभी जिंदगी में इतना महंगा डिनर सेट खरीदा है तो क्या तुम देख भी नहीं सकते हो? ये सुनकर राधा तो चुप थी, लेकिन मीरा को गुस्सा आ जाता है और वो मालकिन पर चिल्लाकर बोलती है, इतना घमंड भी नहीं होना चाहिए आपको अपनी अमीरी पर। यहाँ इंसान के अगले पल का भी नहीं पता और तुमने हमारे भविष्य का बता दिया। ये तो मामूली सा डिनर सेट है, मैं दिखाऊंगी आपको कि मैं क्या क्या खरीद सकती हूँ। गुस्से में वो मालकिन दोनों बहनों को काम से निकाल देती है। घर पर आकर दोनों बहनें अपने माँ बाबा को सारी बात बता देती हैं और साथ ही साथ फरमान भी जारी कर देती हैं। माँ बाबा, जब हम लोगों को इतना अच्छा खाना बनाने आता है तो हम लोगों के घरों में काम क्यों करते हैं? हम अपना काम शुरू करेंगे, हम अपना एक छोटा सा ढाबा खोलेंगे।
अभी तुम दोनों गुस्से में हो इसलिए ऐसा कह रही हो। ढाबा खोलना कोई मामूली बात नहीं है।
नहीं बाबा, हम नहीं जाएंगे किसी के घर में खाना बनाने के लिए। जब हमें खाना बनाना आता है तो हम अपने लिए बनाएंगे ना, हम अपना काम करेंगे। देखो जी, गुस्से में ही सही, लेकिन दोनों लड़कियां कह बिल्कुल सही बात रही हैं। ये लोग भी ढाबा खोल सकती हैं और उनके हाथ में तो स्वाद भी बहुत है।
पर इतने पैसे आएंगे कहाँ से?
मेरे पास एक चेन और अंगूठी है, हम उसे बेच देंगे और उससे ही अपना छोटा सा काम शुरू करेंगे। आखिर में सारा घर इसी बात के लिए राजी हो जाता है और फिर मीरा और राधा माँ का वो थोड़ा सा जेवर बेचकर पैसे लेकर अपना एक छोटा सा ढाबा खोल लेती हैं।
राधा और मीरा, जो काम तुम्हारा बाप सोचता था और कभी कर नहीं पाया वो तुम दोनों ने शुरू किया है, और अब कभी पीछे मुड़कर मत देखना। मैं तुम्हें बताता रहूंगा कि कैसे काम करना है, और खाना तो तुम दोनों बनाते ही बहुत बढ़िया हो।
अपने बाबा से मिले हौसले से राधा और मीरा दोनों खुश थीं और वो शुरू शुरू में अपने खाने का दाम भी कम रखती हैं। धीरे धीरे लोगों की भीड़ वहां पर लगनी शुरू हो जाती है। पचास रुपए में भरपूर खाना। जब घर में रोज पैसे आने लगे तो घर की हालत भी धीरे धीरे अच्छे होने लगे। उधर मीरा और राधा भी पूरी मेहनत और लगन के साथ काम करती हैं। पचास रुपए की थाली एक साल तक आते आते सौ, डेढ़ सौ और दो सौ की थाली में बदल गई। खाने का स्वाद इतना अच्छा था कि शाम के समय तो दोनों बहनों को सांस लेने की भी फुर्सत नहीं मिलती थी। तब वो अपनी तीनों बहन भाइयों को अपने साथ काम के लिए बुला लेती थी। देखते ही देखते दो साल निकल जाते हैं। अब घर की माली हालत बहुत अच्छी थी। रामपाल की तबीयत में अब काफी सुधार था। वो ज्यादा देर खड़ा तो नहीं हो पाता था, लेकिन बैठे बैठे वो भी राधा और मीरा की मदद करता था।
बाबा, काम बहुत ज़्यादा हो गया है और जगह बहुत कम है। हम सोच रहे थे कि एक बड़ी सी दुकान ले लेते हैं जिसमें अंदर बैठकर खाने का भी सिस्टम हो।
मुझे तुम दोनों पर पूरा यकीन है, तुम जो सोचती हो वो कर लोगी। मैं पता करता हूं अगर कोई ऐसी दुकान आसपास मिल जाए।
रामपाल अपने कुछ दोस्तों को इस काम में लगा देता है। फिर उन्हें पास ही में एक बड़ी दुकान मिल जाती है। राधा और मीरा अपना ढाबा उसी बड़ी दुकान में खोल लेते हैं और एक दिन वो औरत उसकी दुकान का खाना लेने आती है जिसने बर्तन टूटने पर उन्हें घर से निकाल दिया था। राधा और मीरा को काम करते हुए देखकर, अरे तुम दोनों तो वही हो ना? अच्छा तो तुम लोगों ने अपना ढाबा खोल लिया है, बड़ी तारीफ सुनी है तुम्हारे खाने की। शुरू शुरू में मुझे आपके ऊपर बहुत गुस्सा आया था कि आप इंसानों को इंसान नहीं समझती, लेकिन आज आपको देखकर मेरा दिल आपको धन्यवाद देने को कर रहा है। ना उस दिन आपने हमें इस तरह जलील करके घर से निकाला होता और ना आज हमारे पास ये ढाबा होता। अरे मैं उस दिन के लिए शर्मिंदा हूँ, पर तुम दोनों ने सचमुच में कमाल कर दिया। तुम्हारा खाना इतना फेमस है कि मेरी बहुत सारी दोस्तों ने तारीफ की थी, इसीलिए मैं यहाँ चली आई। फिर राधा और मीरा वो सारा खाना पैक करती हैं जो वो औरत बोलती है, और इस तरह दोनों गरीब बहनों का ढाबा बहुत फेमस हो जाता है और उनके घर की आर्थिक स्थिति भी बहुत अच्छी हो जाती है।
बलदेव एक मेहनती मजदूर था। उसके परिवार में उसकी पत्नी आंचल, बेटा निखिल और बेटी निकिता थे। दोनों बच्चे पास ही के सरकारी स्कूल में पढ़ने जाते थे। आंचल घर को संभालती थी और बलदेव रोज काम पर जाता और महीने भर बाद उसे छोटी सी पगार मिलती। जिस दिन पगार मिलती उस दिन घर में कुछ और ही रौनक होती। सबको लगता है कि इस महीने तो जो जो सोचा हुआ है वो सब खरीद लेंगे, लेकिन पांच दिन के अंदर अंदर ही सब कुछ पहले जैसा हो जाता। आज भी वैसा ही एक दिन था।
बहुत गर्मी है बाहर। बेटी निकिता, जरा एक गिलास पानी तो पिला।
ये लो बाबा, बहुत गर्मी है बाबा, मैं अभी आपके लिए शरबत बनाकर लाती हूँ। आज तो आपको पगार मिली होगी।
तुझे और कोई दिन याद नहीं रहता, लेकिन जैसे ही मेरी पगार का दिन आता है वैसे ही तुझे याद आ जाता है कि आज एक तारीख है।
आपके साथ साथ मैं भी बहुत मेहनत करती हूँ, इतना तो बनता ही है। सुनो, मैं क्या सोच रही थी कि इस बार शुरू से ही थोड़ा हाथ खींच कर रखेंगे। बाबा, रोज पैसे मांगना अच्छा नहीं लगता, आप हम दोनों को आज ही सौ सौ रुपए दे दो। बलदेव अपनी पगार निकाल कर आंचल को दे देता है। आंचल उसमें से सौ सौ रुपए दोनों बच्चों को दे देती है। ध्यान से खर्च करना बच्चों।
मैं तो ध्यान से ही खर्च करता हूँ माँ, आज तक मैंने कभी कोई फिजूल खर्ची की है?
अगले दिन सुबह दोनों बच्चे स्कूल चले जाते हैं। स्कूल से आते समय निखिल और निकिता देखते हैं कि एक बच्चा जैसे ही अपनी स्कूल बस से उतरकर अपने घर की तरफ जाता है, मोड़ पर एक बाइक वाले से उसकी टक्कर हो जाती है, जिससे उसे मामूली चोट आती है। निखिल भागकर उस लड़के को उठाता है।
अरे तुम्हें तो चोट आ गई है, तुम कहाँ रहते हो? चलो मैं तुम्हें तुम्हारे घर तक छोड़ आऊं।
वो सामने ही मेरा घर है भैया, आप बस मेरा बैग ले लो, मैं घर चला जाऊंगा।
निकिता उस लड़के का बैग उठा लेती है और निखिल उसे सहारा देकर उसके घर छोड़ने जाता है। अरे बेटा, क्या हुआ तुम्हें?
कुछ नहीं आंटी, एक बाइक वाले से इसकी टक्कर हो गई, हमने इसको देखा तो छोड़ने आ गए।
तुमने बहुत अच्छा किया बेटा, तुम दोनों बहुत अच्छे हो। चलो अंदर आओ, बहुत गर्मी हो रही है। निकिता और निखिल दोनों घर के अंदर जाते हैं और आराम से सोफे पर बैठ जाते हैं।
वाह, कितना ठंडा है ये कमरा, यहाँ तो ऐसा लग रहा है जैसे सर्दी हो।
कितना अच्छा लग रहा है एसी वाले कमरे में बैठकर। काश हमारे पास भी एसी होता। तो बाबा जब काम से आते हैं तो कितना भीगे होते हैं पसीने में। अगर इतना ठंडा कमरा उन्हें मिल जाए तो कितना अच्छा होगा। तभी उस लड़के की माँ दोनों बच्चों के लिए कोल्ड ड्रिंक और कुछ खाने के लिए लाती है। दोनों बच्चे कोल्ड ड्रिंक पीकर वहां से चले जाते हैं। बाहर आकर,
दीदी, उनका कमरा देखा था, कितना ठंडा था, पता ही नहीं चल रहा था कि बाहर इतनी गर्मी है।
हाँ, मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा था। दिल कर रहा था कि वहां से उठूं ही ना। काश निखिल हमारे पास भी एसी होता। दोनों बच्चे गर्मी और एसी की बात करते करते घर पहुंच जाते हैं। आज बड़ी देर लगा दी तुम दोनों ने, कहाँ रह गए थे?
कोई बच्चा था माँ, उसको चोट लग गई थी, उसे उसके घर छोड़कर आए।
ओहो, ज्यादा चोट तो नहीं आई थी? नहीं माँ, मामूली सी चोट थी। पता है माँ, जब हम उनके घर में गए तो उसकी माँ ने हमें कोल्ड ड्रिंक और खाने को दिया और उनका कमरा इतना ठंडा था माँ, उसमें एक बड़ा एसी लगा था, बहुत अच्छा लग रहा था, इतना ठंडा था। हाँ हाँ बेटा, जरूर रहा होगा।
माँ, क्या हम एसी नहीं ले सकते?
नहीं ले सकते, हमारी आमदनी इतनी नहीं है बेटा कि हम इसे खरीद लें, और जरूरी नहीं है कि हर किसी के पास एसी हो।
पर माँ, हम एसी तो ले सकते हैं ना?
कहा ना, नहीं ले सकते। चलो जल्दी से दोनों हाथ मुंह धो लो, मैं खाना निकालती हूँ। आंचल बच्चों को खाना खिलाकर थोड़ी देर सुला देती है। निखिल को सपने में भी एसी दिखाई देता है। उसे सपना आता है कि वो एक कमरे में है और उसके माँ और बाबा दीदी सब एसी की हवा में सो रहे हैं और सब कुछ बहुत अच्छा लग रहा है। तभी उसकी आंख खुल जाती है और वो देखता है कि वो पसीने से तरबतर हो रहा है।
काश कि ये सपना सच हो जाए।
अगले दिन दोनों बच्चे जब स्कूल से आते हैं तो रास्ते में एक छोटा सा बाजार था। वहीं एक दुकान पर टीवी, एसी और फ्रिज बिक रहे थे। निखिल भागकर दुकान के अंदर जाता है।
अंकल, वो वाला एसी कितने का मिल जाएगा? वो एसी बत्तीस हजार रुपए का है, तुम किसी बड़े को लेकर आओ। आ, मैं तो बस रेट पता कर रहा था।
बाहर आकर वो निकिता को बोलता है कि एसी बत्तीस हजार रुपए का है। हे भगवान, इतना महंगा, बाबा तो कभी भी नहीं ले पाएंगे। चल चल घर चल, वरना माँ फिर डांटेंगी। दोनों बच्चे घर आते हैं तो बलदेव घर पर ही होता है। बाबा, आप और इस टाइम यहाँ पर? आज आपके काम की छुट्टी है क्या?
हाँ हाँ, आज छुट्टी हो गई है। हमारे मालिक के यहाँ पर कुछ हुआ था, इसलिए उन्होंने आज छुट्टी दे दी। तो मैंने सोचा क्यों ना आज अपने परिवार के साथ बैठा जाए।
अच्छा किया, आप सब लोग बैठो, मैं आप सबके लिए शरबत बनाकर लाती हूँ। सब बैठकर शरबत पीते हैं। गर्मी की बात चल पड़ती है तो निखिल अपने बाबा को बताता है कि आज वो एसी की दुकान पर एसी पता करने गया था।
अरे बेटा, एसी तो जैसे तैसे करके भी ले लेंगे, लेकिन तुम्हें पता है जब एसी चलता है तो बिजली का बिल कितना आता है? घर का सारा बजट बिगड़ जाएगा। वैसे भी महीना खत्म होते होते हाथ में कुछ नहीं बचता।
तुम्हारे बाबा बिल्कुल सही कह रहे हैं बेटा, इसलिए तुम दोनों सिर्फ अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। जब तुम कुछ बन जाओगे तो हम एसी भी ले लेंगे। दोनों बच्चे मन मारकर बैठ जाते हैं। एक हफ्ता ऐसे ही बीत जाता है। फिर एक दिन बलदेव एक सेकेंड हैंड विंडो एसी लेकर घर आता है, जिसे देखकर दोनों बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं। एसी लगा दिया जाता है और उसकी ठंडी हवा पूरे घर को ठंडा कर देती है। ये क्या, आप भी बच्चों की बातों में आ गए?
मेरे मालिक ने अपना सारा घर का एसी बदलवाया है। यह मुझे हजार रुपए में पड़ा। कोई नहीं, बच्चों को एसी चाहिए था।
नहीं नहीं, बच्चे ऐसे जिद करते ही रहते हैं, पर हम लोगों को बहुत सोच समझ कर खर्च करना चाहिए। अब इसका बिल कौन देगा?
हम इस्तेमाल करेंगे तो हम ही देंगे।
सेकंड हैंड ही सही, लेकिन एसी लगने के बाद निखिल और निकिता बहुत खुश थे। वो स्कूल से आते ही एसी चला लेते हैं। आंचल बहुत मना करती, लेकिन बच्चे उसकी कुछ नहीं सुनते। रात को भी सारा परिवार एसी की ठंडी हवा में सोता। अगर आंचल उसे बंद कर देती तो बच्चे फिर से चला देते हैं। एक महीने बाद जब एसी का बिल आता है, ये देखो बिजली का बिल चार हजार रुपए आया है।
अरे भाई, फिर ये अमीर लोग छह छह एसी कैसे लगा लेते हैं? अब क्या होगा, मेरी तो तनख्वाह ही दस हजार रुपए है।
मैंने तो पहले ही कहा था कि अपनी चद्दर देखकर पैर पसारो। अब देखो इस महीने का तो पूरा बजट ही बिगड़ गया। अगर बिल नहीं दिया तो लाइट कट जाएगी। दोनों बच्चों को इस बारे में कुछ नहीं बताया जाता। बलदेव बिल जमा कराकर आ जाता है। आंचल बहुत परेशान होती है। आखिर में वो अपनी पड़ोसन के पास जाती है। बहन, तुम तो बड़ी बड़ी कोठियों में काम करती हो, क्या तुम मुझे भी काम दिला दोगी? क्या हुआ आंचल, तू बड़ी उदास लग रही है। तूने तो आज तक कभी भी नौकरी नहीं करी, फिर अचानक ऐसी क्या जरूरत आन पड़ी है? क्या बताऊं, बच्चे बड़े हो रहे हैं तो उनकी जरूरतें भी बढ़ रही हैं। अब अकेले एक की तनख्वाह से घर नहीं चलता। सोचा बच्चे बड़े हो गए हैं तो कुछ काम मैं ही कर लूं। तुम देखो ना, कहीं मेरे लिए काम हो तो बताना।
पड़ोसन आंचल को काम बता देती है। आंचल घर वालों को नहीं बताती और काम पर जाना शुरू कर देती है। दो तीन घरों में सुबह सुबह झाड़ू पोछा और बर्तन कराती, फिर जल्दी जल्दी अपने घर का काम खत्म करती। बच्चे स्कूल से आकर एसी चलाते तो बेटा तुम्हारा दुख देखकर तुम्हारे बाबा बेशक एसी ले आए हों, लेकिन तुम्हें ये बहुत सोच समझ कर चलाना चाहिए, इसका बहुत बिल आता है। सच में माँ, एसी लगने के बाद कितना अच्छा लगता है। मैंने तो अपनी सब दोस्तों को बता दिया कि हमारे घर एसी है। आंचल का समझाना बेकार जाता है। अब आंचल रोजाना बच्चों और बलदेव के जाने के बाद लोगों के घरों में बर्तन मांजने और झाड़ू लगाने का काम करने जाने लगी। एक दिन सुबह
क्या हुआ आंचल तुम्हें? तुम बहुत थकी थकी लग रही हो आजकल।
बलदेव आंचल का हाथ छूकर देखता है तो उसे बहुत तेज बुखार होता है। नहीं नहीं, उसकी जरूरत नहीं है, मैंने सुबह बुखार की गोली ले ली है, अब मुझे आराम आ जाएगा। आप जल्दी से काम पर जाओ।
अरे तुम मुझे इस तरह घर से क्यों भेज रही हो? क्या मैं तुम्हारे लिए आज घर पर नहीं रुक सकता?
नहीं नहीं, तुम्हें घर पर रुकने की जरूरत नहीं है, अपने काम पर जाओ। अगर काम पर नहीं जाओगे तो आज की तनख्वाह कट जाएगी। बलदेव को भेजने के बाद आंचल जल्दी जल्दी तैयार होकर काम पर चली जाती है, पर उसे इतना तेज बुखार होता है कि वो काम करते करते बेहोश हो जाती है। तभी आंचल द्वारा दिए गए फोन नंबर पर उसकी मालकिन कॉल करती है। हेलो, क्या बलदेव से बात हो जाएगी?
हाँ हाँ, जरा रुकिए, मैं अभी उसे बुलाता हूँ। हेलो, हाँ जी, कौन बोल रहा है?
आप जल्दी से मेरे बताए हुए पते पर आ जाइए। आपकी पत्नी को बहुत तेज बुखार था, फिर भी वो काम पर आ गई। अभी वो बेहोश है, मैंने डॉक्टर को दिखा दिया, लेकिन आप आकर उसे ले जाओ।
मेरी पत्नी? आपको कोई गलत फहमी हुई है, मेरी पत्नी काम नहीं करती।
आपकी पत्नी का नाम आंचल ही है ना? उन्होंने जब यहाँ पर नौकरी ज्वाइन की थी तो ये फोन नंबर लिखवाया था।
हाँ हाँ, उसका नाम आंचल ही है। आप मुझे एड्रेस बता दो, मैं मैं अभी आकर उसे ले जाता हूँ।
बलदेव भाग कर जाता है और आंचल को घर ले आता है। घर आकर वो देखता है कि दोनों बच्चे एसी चलाकर आराम से सो रहे थे।
तुम्हारी माँ को बहुत तेज बुखार है, अभी इस एसी को बंद करो।
अरे माँ, आप कहाँ चली गई थी? आज जब हम स्कूल से आए तो आप घर पर ही नहीं थी। पड़ोस वाली आंटी ने चाबी दी। आंचल के होश में आने के बाद बलदेव उससे सब कुछ पूछता है और आंचल बताती है, एसी लगाने के बाद घर का बजट बुरी तरह बिगड़ गया। इस तरह तो हमें अपनी बहुत सारी जरूरतों को बंद करना पड़ेगा। यही सोचकर मैंने काम पकड़ लिया कि आगे बच्चों की पढ़ाई के लिए बहुत पैसा चाहिए। सारी बात समझने के बाद दोनों बच्चे अपनी माँ के पास आते हैं। माँ, हमें माफ कर दो, हमें अपनी गलती समझ आ गई है। हमने सोचा एसी लग जाएगा तो सब अच्छा हो जाएगा, पर हमने ये तो देखा ही नहीं कि इसके आने से और कितने सारे खर्चे बढ़ जाएंगे।
नहीं नहीं माँ, हमें एसी नहीं चाहिए जिससे कि हमारी माँ बीमार हालत में भी दूसरों के घरों में उनके झूठे बर्तन मांजने जाए। हमें माफ कर दो माँ। तुम अन्नपूर्णा हो आंचल, बगैर किसी को बताए तुम मेरी मदद कर रही थी।
बच्चे अपने बाबा को बोलते हैं कि बाबा एसी बेच दो, हम जैसे पहले थे वैसे ही अच्छे हैं। जब हम पढ़ लिख कर कुछ बन जाएंगे तो हम इसे खरीद लेंगे, पर अपनी माँ को इस तरह तकलीफ में नहीं देख सकते। बलदेव एसी बेच देता है। बच्चे भी अब समझदारी से काम लेते हैं। थोड़े दिनों में आंचल ठीक हो जाती है और बलदेव उसे काम पर जाने से मना कर देता है।